भैया रो राम राम नमस्कार। हमें तो चिंते ही हो, नाम है हमारा सचिन चौधरी। मध्य प्रदेश में पंचायत और नगरीय निकाय चुनाव में OBC आरक्षण को लेके जो कछु भाव वो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचे, सुप्रीम कोर्ट को आदेश आओ और फिर वो आदेश में संशोधन भाव और अब नव आदेश आओ और अब जो आओ है कि OBC आरक्षण के संग ही चुनाव हुई है। लेकिन ई के बाद भी मध्य प्रदेश में OBC महासभा जो है वह आंदोलन अब अपनो कर रही है, लगातार जारी रख रही है और आखिर सुप्रीम कोर्ट के नए निर्णय के बाद भी आंदोलन की आवश्यकता का है और जो सुप्रीम कोर्ट को निर्णय आओ उसे OBC के हित प्रभावित हो रहे या फिर OBC वर्ग को न्याय मिले है। तमाम सारे मुद्दे हैं जी को लेकर चर्चा चल रही है समाज के बीच में। और bundeli bauchaar पे हमारे संगे OBC महासभा के राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य OBC महेंद्र सिंह लोधी जुड़े हैं। महेंद्र भैया राम राम।
राम राम आपको।
भाई ये बताओ, सुप्रीम कोर्ट को जब आदेश आओ आओ तो उसके बाद आदेश में संशोधन होगा, सरकार जश्न मना रही कि भैया हमने OBC को न्याय दवा दो, OBC महासभा इसे संतुष्ट है?
नहीं, बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं है OBC महासभा। देखिए सचिन जी, सभी सभी जनों को अ, अ, जो मैं एक बात कहना चाहता हूं आप, क्योंकि हम भी bundelkhand के ही रहने वाले हैं। देखो सरकार क्या कर रही है कि वो जो लग रहा है कि जो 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 OBC समाज है इनकी बातों में आज है। पहले जो इसके पहले जो चुनाव हुए हैं, इसके पहले के जो चुनाव हुए हैं उसमें 25% तक OBC समाज को सीट मिली थी। आज की स्थिति में OBC समाज को मतलब आप देखो कि जो पंचायत में 4028 जो जिला सदस्य बनते थे वो अब तीन दो हजार सत्ताईस बचे हैं। तो इसमें जश्न मना रही है बीजेपी की जि, जितने ज्यादा कम OBC के सरपंच बने, जितने ज्यादा पंच बने, जितने ज्यादा जितनो ज्यादा कम हो गया है उनको जश्न जो बीजेपी मना रही है। और उनको शर्म भी नहीं आ रही कि वो पिछड़ा वर्ग जिसकी 58% मध्य प्रदेश में संख्या है उसका कम आरक्षण करके हम जश्न मना रहे हैं, वो भी बीजेपी के बड़े-बड़े कार्यालयों में। तो ये बहुत ही गंभीर सोच समझ के किया जा रहा है इनके द्वारा कि इनको लॉलीपॉप दिखा के कि देखियो हमने आरक्षण करवा दिया है। अब कह रहे थे जे बीडी शर्मा जी कह रहे थे कि हम पैंतीस परसेंट दे हैं, इसके बाद फिर कहने लगे हम सत्ताईस परसेंट दे हैं, फिर इसके बाद कहने लगे अब कह रहे कि हम चौदह परसेंट दे देंगे। अब आप बताइए, लगातार कम ही करते जा रहा है, कम ही करते जा रहा है, तो OBC समाज को इसमें जश्न मनाने वाली और पार्टी को जश्न मनाने वाली बात कहां दिख रही है? जब कम सरपंच हमारा आरक्षण ही कम कर दो तुमने। बीडी शर्मा आप देख लो मुख्यमंत्री, आप तो इतना तक देख लीजिए, विधानसभा में मिस्टर भूपेंद्र सिंह जी ये बोले कि अगर 27% आरक्षण हम नहीं दे पाए तो हम इसी विधानसभा में हम टंग जाएंगे।
आप बताओ, आप जय शिवराज सिंह चौहान कह रहे थे कि हम अगर सत्ताईस आरक्षण नहीं देंगे तो हम चुनाव नहीं होने देंगे। आप आप लोगों को मालूम होगा, आप उनकी कटिंग चला दीजिए आप। लेकिन आज वे कह रहे हैं कि पचास फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव परसेंट के अंदर ही आपको आरक्षण देना है। तो इसमें ओबीसी को आरक्षण कहां से मिल गया? सचिन जी आप बताइए मुझे, ओबीसी को कहां से आरक्षण मिल गया? सरकार कोर्ट ने यह कहा है कि आपको सिर्फ 49.5 के अंदर रह के ही आपको आरक्षण देना है। अब मैं आपको हकीकत बता रहा हूं सचिन जी, रतलाम, झाबुआ, बुरहानपुर जहां पर एससी ट्राइबल्स ज्यादा हैं और वहां पे फिर एससी है, तो मैं आपको इस, क्योंकि लोगों को मालूम नहीं है आरक्षण का क्या होता है और कुछ भी आदमी लिखता रहता है, बोलता रहता है। 45% वोट कहां पे रतलाम में है ट्राइबल्स की, सर्वप्रथम उनका आरक्षण लगता है। आपको बता रहा हूं मैं, आपको पूरे बुंदेली जो सुन रहे हैं। इसके बाद आरक्षण लगता है एससी को, और अगर जहां ओबीसी की संख्या भले ही कितनी भी हो, लेकिन पहले एस एसटी और एससी को आरक्षण लागू होता है। तो हमारी रतलाम में भी मान लो तीस परसेंट संख्या है, तो वहां पे तो हमारे एक परसेंट भी आरक्षण नहीं मिल रहा है। तो इसीलिए तो हम लगातार ये मांग कर रहे थे सरकार से कि हमारा नौवीं अनुसूची में संख्या के अनुपात में आरक्षण डालिए। कोर्ट का मामला ही नहीं है सचिन जी, ये जो ये बात कर रहे हैं ना कि कोर्ट में जाएंगे, ट्रिपल टेस्ट करेंगे, सिंपल है कि बीजेपी की सरकार है मध्य प्रदेश में और वो जाने हैं कहाँ, केंद्र में मोदी जी के पास, लेकिन शिवराज सिंह चौहान जा रहे हैं जेपा जेपी नड्डा जी के पास, क्योंकि वो अध्यक्ष हैं। बताओ बीजेपी का अध्यक्ष देगा अधिकार की कि प्रधानमंत्री अधिकार देंगे? तो शिवराज सिंह चौहान जी,
लेकिन आज महेंद्र भाई, आज गृह मंत्री ने कही है कि कांग्रेस पार्टी जो बात कर रही कि हम 14 परसेंट से 27 परसेंट कर रहे थे या जो भी कर रहे थे, जब कोर्ट ने कही थी कि सुप्रीम कोर्ट ने कि ओबीसी आरक्षण के बिना चुनाव करवाओ, तब कांग्रेस पार्टी का ही पक्ष में नहीं गई कि कांग्रेस कि जाओ कि भैया ओबीसी आरक्षण के संग कराओ, को बल्कि भाजपा गई कि ओबीसी के बिना हम चुनाव नहीं कराए।
देखिए मैं एक चीज बता दूं, बीजेपी कांग्रेस में आप अंतर समझते होंगे सचिन जी, है ना, मैं कोई अंतर नहीं समझता हूं उसमें, है ना। कांग्रेस ने भी जब हमने 145 दिन धरना दिया था सागर पीली कोठी पे, आपको मालूम होगा, याद कर लो आप, है ना, एक दिन धरना दिया, तब जाके कमलनाथ जी सागर में आके बोले कि सत्तर आरक्षण लागू करेंगे, लेकिन लागू नहीं किया, एक पत्र में लिख दिया, इसके बाद उसको ठंडे बस्ते में डाल दिया। दो बार कांग्रेस, मैं कांग्रेस हो चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस ने भी दो बार अपना वकील तक खड़ा नहीं किया।
लेकिन बात मैं वही कहना चाहता हूं आपसे कि बीजेपी की आप कर रहे हैं ना कि चलो बीजेपी ने ये किया, क्या किया बीजेपी ने? जब सरकार बनी इसके बाद दो बार तो इनने भी वकील खड़ा नहीं किया, और इन्होंने फिर जब पचास दशमलव नौ परसेंट की 2011 की जनगणना के आंकड़े पेश करे सुप्रीम कोर्ट में, तो फिर ये बाद में जब इन्होंने आयोग बना के और हमारी जनगणना कराई तो 48 परसेंट कर दिया। मतलब 2011 की जनगणना में ओबीसी की संख्या पचास दशमलव नौ परसेंट थी और ये घटके हो गई 48 परसेंट। जबकि मैं आपको बताना बताना चाहता हूं कि जो जो समाज उतना शिक्षित नहीं है वो उस समाज के बच्चे ज्यादा होंगे कि कम होंगे? ये बेहुदा टाइप का इन्होंने ये जो कर रहे हैं लोग। तो बीजेपी क्या है, कांग्रेस में कोई बिल्कुल एक रत्ती का भी अंतर नहीं है। इन पार्टियों का गठन ही ओबीसी समाज की बर्बादी के लिए किया गया है। आप कह रहे कांग्रेस मंडल की रिपोर्ट जो जब बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने 340 अनुच्छेद लिखा था कि जैसे ही इस भारतवर्ष में सरकार बने और ओबीसी समाज की गिनती कराई जाए, मैं नहीं बोल रहा हूं सचिन जी, ये संविधान कहता है 340 अनुच्छेद, आप पढ़ लीजिए, 340 अनुच्छेद पढ़ो और 341 और 342, 341 एस एससी के लिए है और बयालीस जो है वो एसटी के लिए है। तो हमारा सबसे पहले बनाया, लेकिन बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने इसी कांग्रेस की सरकार जो आप कह रहे हैं ना, मैं बिल्कुल सही कह रहा है, कांग्रेस की सरकार ने कभी नहीं देना चाहा ना, सत्तर साल में दे नहीं दिया होता आज जो ये लोग कह रहे हैं। लेकिन फिर भी कांग्रेस की सरकार में कई जगह जब दबाव बने तो सत्ताईस परसेंट आरक्षण मिला है अर्जुन सिंह की सरकार में और शिक्षा में भी दिया है। मैं हर चीज को झूठ नहीं बोलूंगा, उन्होंने भी करवाया। मंडल की जब मंडल और कमंडल की जब बात चल रही थी उन्नीस सौ नब्बे में, आपको मालूम होना चाहिए आप सचिन जी कि जब ये राम मंदिर बनाने की बात चल रही थी उसका हम विरोध नहीं कर रहे हैं, लेकिन उस समय मंडल की आयोग की रिपोर्ट बावन परसेंट आरक्षण लागू होने वाला था, तो उसी समय उमा भारती, कल्याण सिंह, हमारे ओबीसी वर्ग के लोग खुद मंडल की जगह कमंडल को स्थापित करने के लिए लग गए। हम कहते हैं कि एक साल दो साल बाद बन जाता मंदिर या पहले बन जाता, लेकिन उसी समय ही क्यों उठाया गया था ये मुद्दा? क्योंकि ओबीसी जो पिछड़ा वर्ग है उसको संपूर्ण अधिकार मिलने वाले थे, इसलिए इन्होंने इस तरीके से हमारे हक अधिकारों का हनन करने का काम किया था। और हम कह रहे हैं आज भी मंडल की जगह कमंडल स्थापित हुआ, कोई दिक्कत नहीं है। बावन परसेंट आरक्षण नब्बे में बयानवे में मिलने वाला था ओबीसी को, नहीं मिला, सिर्फ चौदह परसेंट मिला। यही जनसंघ जो आज बीजेपी पार्टी है, जब ओबीसी का बावन परसेंट आरक्षण लागू होने वाला था उस समय ये इसी इसी इन्हीं की सरकार, अटल बिहारी जी की सरकार ने सरकार गिरा दी थी बीपी सिंह की। और कोर्ट में जब ये आरक्षण चला गया, मैं इसलिए सारी जानकारी दे रहा हूं, लोगों को मालूम नहीं होता है, कुछ भी बात, बात करता रहता है। जब ये कोर्ट में जबरदस्ती घसीटा गया था, जबकि इसको बिल पारित किया जाना था, और कोर्ट में कॉलेजियम सिस्टम से एक ही समाज के कुछ वर्ग के लोग बैठे हुए हैं, जब वो समाज के लोग वहां प्रतिनिधित्व कर रहे हैं तो ओबीसी वर्ग का एक भी व्यक्ति वहां नहीं था। तो आज तक हमारे फेवर में तो कोई कॉलेजियम सिस्टम के जो जज बैठे हैं वो कभी सुनाते भी नहीं हमारे फेवर में कुछ भी। इसीलिए तो वहां पे भी यही हुआ। आज आप देख लीजिए 10% आरक्षण सवर्णों को ईडब्ल्यूएस आरक्षण लागू हो गया। मुझे कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपकी संख्या है 10% बिल्कुल लीजिए, लेकिन मैं सरकार से और आपसे ही पूछना चाहता हूं, बताइए 10% ईडब्ल्यू आरक्षण किस का किस बेस पे लागू किया मध्य प्रदेश में? चलो ठीक है, मैं देश में लागू किया। मध्य प्रदेश में जब 2011 की जनसंख्या कहती है कि साढ़े सात परसेंट से ज्यादा नहीं है सवर्ण, तो आपने ईडब्ल्यूएस आरक्षण मध्य प्रदेश में कैसे लगा दिया? तो इसका मतलब यह है, जब आप उनको बिना गिने हुए दे सकते हो तो ओबीसी वर्ग को फिर संख्या के अनुपात में कम से कम गिन के दे दीजिए। जब मध्य प्रदेश में आपने बिना,
लेकिन संख्या के अनुपात में पिछड़ा वर्ग आयोग ने 35 प्रतिशत की सिफारिश करी सुप्रीम कोर्ट ने। अब सुप्रीम कोर्ट ने अगर जा कह दी कि 50 परसेंट के भीतर ही देने आरक्षण, तो अब सरकार को जो पक्ष है कि भैया हम तो सुप्रीम कोर्ट में गए थे पैंतीस परसेंट मांगे, सुप्रीम कोर्ट ने अब जो दिशा निर्देश दे वे हमें पालन करने पड़े।
तो सचिन जी मुझे आप खुद बता दीजिए, आप रिपोर्ट कोई ऐसी, इन्होंने ऐसा कौन सा आंकड़ा रख दिया है अभी दो दिन में कि उन्होंने कह दिया है कि चौदह परसेंट इनको दे दिया जाए? जब आप पैंतीस परसेंट की सिफारिश कर रहे थे तो पैंतीस परसेंट क्यों लागू नहीं हुआ? इसका मतलब यह है कि इन्होंने आयोग बनाया, उसका भी कोई मतलब नहीं है, इन्होंने बेकार की जनगणना करी, इसका भी कोई मतलब नहीं है, तो हमको खुरचन मिलने वाला है। आप बालक, आप जाइए बुरहानपुर में कहां से आरक्षण हमें लागू होगा, आप जाइए धार में कहां से होगा, रतलाम में कहां से हो जाएगा? जब संख्या ही हमारी है, लेकिन आरक्षण जो लगता है वो पहले ट्राइबल्स को लगता है, फिर एससी को लगता है, फिर ओबीसी को मिलता है। तो कहीं कहीं हमारी संख्या होने के बाद भी, क्योंकि एससी और एससी की संख्या वहां पर 50 परसेंट क्रॉस कर रही है, तो ओबीसी को क्या भुरचन कुछ भी नहीं मिलने वाला वहां पे। तो जो जो चल रहा है इनको जो खेल, ये बधाई दे रहे हैं, मिठाई बांट रहे हैं, बे, इतनी बेशर्म लोग हैं कि हमारा कम आरक्षण कर दिया। दैनिक भास्कर की रिपोर्ट पढ़ लीजिए आप, उसको तो आप मानेंगे कि नहीं मानेंगे कि हर आरक्षण ओबीसी का बीजेपी ने अभी जो आरक्षण लागू करने वाले हैं उसमें आधे से कम बचा है। तो हमें फायदा हुआ कि नुकसान हुआ? और नुकसान हुआ तो बीजेपी पार्टी को मिठाइयां बांटना चाहिए क्या, बताइए आप?
लेकिन एक आखिरी सवाल के भाजपा को भी आप दोषी मान रहे हैं कछु चीजन में, कछु चीजन में आप कांग्रेस को ही मान रहे हैं। प्रदेश में जई दो ही पार्टियां मुख्य रूप से हैं और बाकी देश में भी ज्यादातर जगह हैं, तो ऐसी स्थिति में फिर न्याय मिले कैसे? एक तो कोर्ट को आदेश और भाजपा कांग्रेस, अब तीन ही जगह पे आप अगर आपको लग रहा हो कि न्याय नहीं मिल रहा हो तो जो न्याय कैसे मिले?
नीरज जी, 21 मई 2022 को मध्य प्रदेश बंद बुलाया है और मैं डंके की चोट पे कर, कह रहा हूं कि ऐसा बंद होगा कि बीजेपी सरकार ने कभी सोचा नहीं होगा। बीजेपी कांग्रेस से हमें मतलब ही नहीं है। और मैं उन मोर्चों से भी कहता हूं बीजेपी कांग्रेस के, अरे शर्म करो थोड़ी सी, सब कुछ खत्म हो गया तुम्हारा, 58% संख्या है, निकलो सड़कों पे 21 मई को और दिखा दो कि हम जागरूक हो चुके हैं, हमें भी संविधान हम पढ़ने लगे। आप, आपने एक पोस्ट की थी, मैं आपको ही बताना, आपने लिखा था कि जितनी जिसकी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी, ठीक है ना। आप मुझे बताइए 15 4 16 4 अनुच्छेद पढ़िए आप एक बार, क्या कहता है। मतलब रिप्रेजेंटेशन की बात जो है वो संविधान में लिखा है, इसमें कोई इस तरीके से नहीं है कि आपने मतलब ये अधिकार ले रहे हैं, ये ज्यादा ले रहे हैं, कम ले रहे हैं, या ये ज्यादा पढ़े लिखे हैं कम पढ़े लिखे, इससे कोई बिल्कुल मतलब नहीं है। रिप्रेजेंटेशन का मतलब है आपकी संख्या के अनुपात में सरकार में सिस्टम में हिस्सेदारी होना चाहिए। ये मेन मुद्दा है, इसको 15 4 16 4 पढ़ लीजिए आप एक बार। और पंचायत अधिनियम अगर आपको पता नहीं हो तो मैं बता देता हूं, आप 243 घा में जाइए और 243 ना में जाइए, इसमें आरक्षण पहले से ही लागू है। बीजेपी क्या लागू करेगी और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष लागू क्या करेंगे, पहले से ही लागू है। बीजेपी किसी भी कंडीशन में, मैं कह रहा हूं, मैंने पहले ही पोस्ट डाली थी और मैं लाइव भी आया था, कई लाखों लोगों ने देखा है। मैं कह रहा हूं कि अगर बिना, बिना ओबीसी आरक्षण के बीजेपी कहीं भी नहीं करा सकती है, उनकी इतनी हिम्मत नहीं है, क्योंकि कोर वोटर जो है बीजेपी का ये ओबीसी समाज ही है। इसलिए आपने कहा लास्ट क्वेश्चन है, इसलिए मैंने ये चीज बता दी। जो बीजेपी और कांग्रेस है एक ही हैं, ये कोई ओबीसी को आरक्षण नहीं देना चाहते हैं, सिर्फ फुटबॉल बना के रखना चाहते हैं ताकि चुनाव के समय इनका उपयोग किया जाए, बड़े-बड़े वादे किए जाएं। कमलनाथ जी ने बहुत बड़े-बड़े वादे किए थे, अब वो विपक्ष में हैं तो कहने लगे, जो भी कह रहे हैं कि अब तो इनने कम दे दिया। अरे हमको ये बताओ कि ये कांग्रेस का मोर्चा या कांग्रेस के लोग सड़कों, सड़कों पे अभी तक क्यों नहीं उतरे? ये कल जब ये फैसला आया है तो कांग्रेस के कितने लोगों ने सड़कों पे जाके आंदोलन किया है बताइए। ये तो OBC महासभा है जिसके कारण ये आंदोलन हो रहे हैं और निष्पक्ष है। नीरज जी बता रहा हूं, OBC महासभा वो बिका हुआ दलाल बीजेपी कांग्रेस का संगठन नहीं है, ये ओबीसी वर्ग का संगठन है, जैसे हम जैसे ये बात चला रहे हैं, महेंद्र सिंह लोधी जैसे, धर्मेंद्र कुशवाहा, विजय कुमार जी, पुष्पराज पटेल जी, प्रदीप चौरसिया, राकेश लोधी, ब्रजेंद्र यादव, इसके बाद कमलेंद्र पटेल, ऋचा पटेल, इसमें तमाम ऐसे लाखों कार्यकर्ता हैं जो निष्पक्ष रूप से ओबीसी की लड़ाई लड़ रहे हैं। इसलिए हम आंदोलन करेंगे और बीजेपी कांग्रेस को अगर ये आरक्षण हमें संख्या के अनुपात में नहीं देती है तो हम 2023 में बताएंगे कि OBC महासभा क्या है।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई। और OBC आरक्षण पे जी तरीके से मध्य प्रदेश में सियासत हो रही, ऊपर जो बात जरूरी है कि OBC महासभा जो एक आंदोलन की बड़ी रूपरेखा बना रही है, उनको भी पक्ष आए, चूंकि राजनीतिक पक्ष के संग सामाजिक पक्ष भी जरूरी है। सो bundeli bauchaar पे युवा महेंद्र सिंह लोधी को हमने आपको सुनवाओ। और लोकतंत्र में जैसे हम हमेशा कहते हैं कि सबकी राय सबकी बात जरूरी है, और ये के बाद तय हिंदुस्तान की जनता करत के को सही और को गलत, लेकिन OBC महासभा फिलहाल आरक्षण के मुद्दे पे भाजपा और कांग्रेस दो ही से संतुष्ट नहीं है। धन्यवाद महेंद्र भाई, आपको बहुत बहुत।
बहुत बहुत धन्यवाद संजीव।